सभी दोस्तों का welcome करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। उम्मीद करता आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे अच्छे काम में बिजी होंगे। तो दोस्तों, आज हम उन दोस्तों के बात करेंगे जो पौधे लगाने के शौकीन होते हैं और आ वो नर्सरी से या फिर जो हमारे गलियों में आते हैं पौधे बेचने के लिए तो उनसे खूबसूरत पौधा देख के वो पौधे तो ख़रीद लेते हैं और उनको घर में लगाते हैं। तो कुछ टाइम तक तो उनमें फ्लावर जो है कि आते हैं, बहुत अच्छे से आते हैं और फिर एक टाइम बाद ऐसा आता है कि पत्ते गिरने लगते हैं और उस पर फ्लावर भी ज़्यादा नहीं आते हैं। तो फिर वो लोग निराश हो जाते हैं कि मतलब ये जो पौधे हैं ये सिर्फ नर्सरी या फार्म हाउस पे ही फूल देते हैं, घरों में ये नहीं फूल देते हैं। तो ये सब ऐसा कुछ नहीं है। हम घर पे भी अगर पौधों की बहुत अच्छे से केयर करें, देखभाल करें तो वो घर पे भी ही फूल देंगे। पर ये रहता है कि बस इतना फ़र्क पड़ता है कि जब नर्सरी से वो पौधा आता है हमारे घर पे तो नर्सरी पे उसको कोई और माहौल मिलता है और हमारे घर पे आने पे उसे एकदम जगह चेंज हो जाती है, अलग ही माहौल मिलता है, अलग टेम्परेचर मिलता है। नर्सरी पे वो पौधा पता नहीं कहाँ उन्होंने रखा और घर पे हम कहाँ रखते हैं। कुछ जने अगर वो सन में पड़ा था तो हम घर पे लाके उसको ऐसी जगह रख देते हैं, उसे सन पसंद है तो हम उसको छाए वाली जगह में रखते हैं। तो ये सब बातें होती। तो पौधे को थोड़ा टाइम लगता है आपके घर पे आने के बाद उस माहौल में ढलने पे। तो आप ऐसा ना समझें, बस आप थोड़ा इंतज़ार कीजिए। और फिर भी अगर आप कह रहे हैं कि मतलब हमने पौधा जो लेकर आए हैं वो पौधा हमारा सब कुछ केयर कर रहे हैं फिर भी फ्लावर नहीं दे रहे, तो उसके लिए मैं आपको आज कुछ टिप बता देते हैं जिससे आपके पौधे पे फिर ढेर सारे फ्लावर पहले की तरह आने लगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, अपने पौधे की तरफ चलते वहीं आपको मैं सारी जानकारी दूंगा। और दोस्तों आपको एक बात और कहने चाहते हैं कि आप हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो इसे subscribe कीजिए और बेल आइकन ऑन कीजिए। और अगर आपके gardening के लवर और फ्रेंड है तो ये वीडियो आप उनके पास शेयर कर सकते हैं। तो चलिए अपने प्लांट की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों ये देखिए हमारे ये मोगरे का प्लांट है। तो ये मैं नर्सरी से लाया था, इस पर खूब फ्लावरिंग हुई थी, पर उसके बाद फिर इस पर फ्लावरिंग नहीं हुई और इसके पत्ते भी गिर गए थे। फिर कुछ समय तक मैंने इसको ये है कि इसको अब इसके हाल पे छोड़ दिया और उसके बाद फिर इसकी मैंने कटिंग भी कर दी थी बीच में और फिर उस पर नए फ्लावर आने शुरू हो गए। तो ये सन लवर पौधा है, मतलब इसे फुल सन चाहिए और इसकी कटिंग जो है कि हमको करते रहना है।
देखिए, किसी भी प्लांट की कटिंग बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि उससे नई नई ब्रांचें निकलती है और नई नई ब्रांच पे ही नए नए फूल या फल लगते हैं। तो हमें ये काम करते रहना है। और दूसरी बात है कि पौधे को आप लिक्विड खाद दें तो वो बहुत अच्छा है, क्योंकि लिक्विड खाद जो है कि पौधे को बहुत जल्द ही उसकी जड़ों तक पहुंचती है और पौधा अपने लीफ, फ्रूट और फलों में ये लगाता है। तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना है। तो आपको इसमें लिक्विड खाद देना है। तो देखिए, जो नए नए ये ब्रांचें निकलती हैं, इन्हीं पे ही फ्लावरिंग होती है। तो दोस्तों, फिर भी आप अगर आपसे ये सब कर रहे हैं, फिर भी अगर नहीं आपका पौधा फ्लावर दे रहा है तो भी आपको एक दिखा देते हैं। ये देखिए, ये मैंने डिब्बे में, इसमें मैंने जो कंडे होते हैं या बर्मी कंपोस्ट है या कुछ भी है तो मैं इसी में डाल देता हूँ और इसमें लिक्विड बन जाता है। और वो लिक्विड को मैं हर हफ़्ते या पंद्रह दिन में देता रहता हूँ प्लांट में। तो आप मतलब कि एक चीज़ ना मान के चले, आप कई चीज़ें लिक्विड बना के रखें और पौधे को देते रहें। आपको डायरेक्ट नहीं देना है, उसमें पानी ऐड करना है, तभी आपको देना है, क्योंकि खाद तेज़ होती है तो हमारे पौधे को जला सकती है। आप दिखाते हैं आपको सबसे अच्छी चीज़ जो कि आपके पौधे को बूस्ट करेगी। तो ये है, देखिए, ये है डीएपी। तो बहुत ही ज़बरदस्त खाद है ये। तो ये किसान लोग अपने खेत में यूज करते हैं। तो आप इसको किसी किसान अगर आपके आसपास हैं तो उनसे आप ले सकते हैं। बहुत तेज़ खाद होती है तो इसके ज़्यादा दाने नहीं डालने हैं, इसके 10 से 15 दाने डालने हैं। अगर आपका इंच गमला 12 इंची है, 10 इंची, तो आप उसी हिसाब से दाने डालिए। और दोस्तों, इस खाद को डालने का तरीका भी आपको हम बता देते हैं कि आपको ये खाद कैसे डालनी है। आप अगर इसको जड़ों के पास डाल देंगे तो जड़ें आपकी जो है कि गल जाएँगी और प्लांट आपका मर सकता है। तो चलिए आपको पौधे के पास दिखाते हैं कि आपको ये किस जगह पे डालनी है, सही तरीका। तो दोस्तों, ये देखिए, ये हमारा ये गमला है। तो इसकी जड़ें देखिए, ये यहाँ पे जड़ें फैली हुई है। तो इस जगह दाने नहीं जाने चाहिए, हमको इस साइड साइड में जो है कि हल्की सी मिट्टी निकाल के और ये दाने इसमें डाल देने हैं। तो 10 इंची का गमला तो आप 10 दाने डालिए, 5 इंची का गमला तो 5 दाने डालें। बस आपको इस बात का ख्याल रखना। और ये खाद हमें सिर्फ 15 दिन में एक बार देनी है, आप डेली बेस पे ना दीजिए, आप 15 दिन पे दीजिए ये खाद। तो आपके जो प्लांट में अगर फ्लावरिंग नहीं हो रही तो उस पर बहुत तेज़ी में फ्लावरिंग होनी शुरू हो जाएगी। और आपको ये खाद एकदम कंटिन्यू नहीं रखना है, आप इसे टाइम टाइम पे ही डालें तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो फिर मिलेंगे आपको एक नई जानकारी के साथ। फिर।